Hello everyone, welcome to our YouTube channel caringbachpan. आप सभी का एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम देखेंगे एक नया टॉपिक जिसमें कि अभी आप सामने देख रहे हैं इस का ऐसा भी सवाल होता है कि जिसमें पूछा जाता है कि पाँच में तीन कितने प्रतिशत है, पाँच में तीन कितने प्रतिशत है, यानी एक राशि को दूसरी राशि के प्रतिशत के रूप में कैसे लिखेंगे, तो ये हम आज जानेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पाँच में भाग है, भाग का मतलब हिस्सा, पाँच में कितना भाग है बराबर तीन, तो एक में कितना होगा, एक में अगर उसका भाग है, भाग का मतलब यहाँ पे हिस्सा से है, एक में कितना होगा तीन बटे पाँच में। और जैसा कि हम जानते हैं कि प्रतिशत में जो होता है हम किस पर देखते हैं, सौ में देखते हैं, तो सौ में कितना भाग होगा, सौ में भाग है बराबर सौ गुणे तीन बटा पाँच। इस तरीके से सॉल्व करेंगे, पाँच एक कम पाँच और बीस पंचे सौ, तो काट के यहाँ पे लिखना पड़ेगा बीस, तो ऊपर आ गया बीस गुणे तीन और नीचे आ गया एक, तो बीस तिहाई साठ बटे एक यानी बराबर सा-, साठ प्रतिशत। कितना हो जाएगा ये, साठ प्रतिशत हो जाएगा। यानी कि जो तीन है वो पाँच में कितना हिस्सा है, साठ परसेंट का हिस्सेदारी उसकी है। ठीक है, तो आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि बीस में पंद्रह कितने प्रतिशत है। तो बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह बीस में भाग है बराबर पंद्रह, तो एक में भाग है कितना हो जाएगा पंद्रह बटा बीस, तो सौ में कितना हो जाएगा, सौ में भाग है बराबर सौ गुणे पंद्रह बटा बीस। सॉल्व करेंगे, बीस एकम बीस, बीस पंचे सौ, ऊपर आ गया पाँच, नीचे आ गया पंद्रह बटा एक, पंद्रह पचे पचहत्तर बटे एक बराबर पचहत्तर प्रतिशत। यानी जो पंद्रह है वो बीस में कितनी हिस-, हिस्सेदारी उसकी है, अगर कोई चीज़ पन-, बीस में पंद्रह है उसका मतलब सौ में पचहत्तर है। तो इस तरीके से हम इसको, इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।